चलिए आगे बढ़ते हैं, रुक करते हैं अगली खबर का। छत्तीसगढ़ में फिलहाल स्कूल नहीं खुलेंगे, ऐसा कहना है स्कूल शिक्षा मंत्री प्रेमसाय सिंह टेकाम का। कोरोना संक्रमण को फैलते देख प्रकोप इसका बढ़ता ही जा रहा है। मंत्री प्रेमसाय सिंह का बयान सामने आया। उन्होंने कहा कि अभी स्कूल खोलने को लेकर कोई फैसला नहीं हुआ है, पहले चर्चा की जाएगी और फिर ही सरकार कोई फैसला लेगी। बता दें कि अनलॉक फाइव में स्कूल कॉलेज खोलने का अधिकार केंद्र सरकारों ने राज्य सरकार को दी है।
की जो परिस्थितियाँ हैं, कोरोना की महामारी की जो परिस्थितियाँ हैं, कभी सभी जिलों में काफ़ी मरीज इसमें आ रहे हैं। उन परिस्थितियों को देखते हुए जो गाइडलाइन आया है उसमें विचार हम लोग करेंगे, लेकिन फिलहाल अभी तो कोई इसमें कोई विचार अभी नहीं किया गया।
अब बात कोरोना काल में एक पॉजिटिव खबर की। मुंगेली में गेंदा फूल किसानों का सहारा बना हुआ है। गेंदा फूल की खेती ने किसानों को कम लागत में ज्यादा मुनाफा दिया है। लॉकडाउन के दौरान भी गेंदे का फूल 30 से 40 रुपए किलो तक बिक रहा है, जिसके चलते किसानों की लॉकडाउन में किसी प्रकार की परेशानियों का सामना उन्हें नहीं करना पड़ा। गेंदा फूल की खेती करने वाले किसानों के मुताबिक एक एकड़ की खेती से करीब 60 से 70 हजार रुपए तक आमदनी हो जाती है। त्योहारों और शादी के सीजन में गेंदा फूल का रेट बढ़ जाता है, लेकिन मौजूदा दौर में कोरोना की वजह से इसकी खपत जरूर कम हुई है, लेकिन मांग बनी हुई है।
यहाँ पे अभी लगभग आधा से पौन एकड़ में लगा है और है दूसरे जगह लगाया हूँ, लगभग दो ढाई दो एकड़ का मेरे को पौधा मिला था और इसका भी मार्केटिंग भी अच्छा है फूल का। तो अभी लॉकडाउन में भी अभी चालीस से पचास रुपए किलो में मिल जाता है ये, और दीपावली और जैसे अच्छा मार्केट हो गया तो अस्सी रुपये नब्बे रुपये किलो भी चढ़ जाता है इसका दाम।
गेंदा खेती करीबन पाँच छः साल से करत आथन हमन और ओखर बाद पाँच छः साल तक के हमन ला उद्यानिकी विभाग से शशिकांत सर के माध्यम से हमला गेंदा के फूल में पौधा मिलथे। ओखर बाद यहाँ से हमन सालाना करीबन पचास साठ हज़ार रुपया इनकम ले लेथन।